आज मैंने लंच में बनाया था aalu dum biryani. देख सकते हो कितना ज़्यादा परफेक्ट लग रहा है देखने में। एंड बहुत ज़्यादा ताम झाम बिल्कुल नहीं करना है, बहुत सारी सब्जियाँ भी इकट्ठी नहीं करनी है। एंड बिल्कुल कम टाइम में बनकर ये तैयार हो जाता है। सो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बॉल लिया है और इसमें ऐड कर रही हूँ दो कप इतना चावल। तो ये नॉर्मल लॉन्ग ग्रेन राइस है, आप कोई सा भी लॉन्ग ग्रेन राइस ले सकते हो। तो बस इसे अच्छे से हम वॉश कर लेंगे एंड थोड़ा सा पानी ऐड करके कम से कम ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लिए रेस्ट पर रखेंगे। तभी जो हमारी biryani है एकदम खिली खिली एकदम दानेदार तैयार होगी। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया है कुछ और सब्जियाँ जैसे कि प्याज और साथ में टमाटर और आलू। तो मैंने यहाँ पर जो आलू है उसे पील कर लिया है एंड क्यूब में कट कर दिया है। तो बहुत ज़्यादा मैंने यहाँ पर बड़ा बड़ा क्यूब नहीं किया है, तो ऐसा मुझे biryani में नहीं पसंद है, बट अपने हिसाब से आप इसका साइज़ रख सकते हो। एंड बस जो प्याज है उसे मैंने स्लाइस में कट कर दिया है। तो प्याज मैंने थोड़ा ज़्यादा यूज़ किया है क्योंकि यहाँ पर हम बिरिस्ता भी बनाने वाले हैं। तो बस प्याज को एक बार हाथों से मैश कर देंगे ताकि बिल्कुल अलग अलग हो जाए। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है। तो इसमें ऐड कर रही हूँ आलू। तो आलू को हम फ्राई कर लेंगे तभी एकदम मज़ेदार सा टेस्ट आएगा हमारी biryani में। तो यहाँ पर आप हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेना। थोड़ा अगर इसमें कसर बाकी है तो वो बाद में पक जाएगा। तो बस मैंने यहाँ पर आलू को फ्राई कर लिया है, बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना है। तो बस तेल से निकालने के बाद हल्का सा इसका तेल हम झाड़ लेंगे एंड उसके बाद आप किसी टिश्यू पेपर पर रखना ताकि जितना भी तेल है वो एब्जॉर्ब हो जाए। एंड बस सेम तरीके से मैं यहाँ पर प्याज को भी फ्राई कर ले रही हूँ। तो प्याज को फ्राई होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए फ्राई कर लेना जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। तो बस देख सकते हो अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो वापस से मैं इसे निकाल ले रही हूँ। तो सेम तरीके से तेल को पहले हल्का सा झाड़ लेंगे ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए एंड उसके बाद टिश्यू पेपर पर ट्रांसफ़र कर देंगे। एंड अब चलिए हम सब्जियों को मैरिनेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर बॉल में ऐड किया है फ्राई आलू और साथ में टमाटर क्यूब में कटा हुआ। तो आप टमाटर biryani में ज़रूर से इस्तेमाल करना, बहुत अच्छा सा टैंगी फ्लेवर आएगा। और साथ में ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच नमक, या फिर आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो। और साथ में ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच ज़ीरा का पाउडर और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। बहुत बेसिक से मसाले मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किए हैं। और एक छोटा चम्मच ऐड कर देंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तीखा नहीं हुआ, कलर बहुत मस्त आएगा। और साथ में एक चम्मच ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पर biryani masala. तो इसमें खड़े मसाले होते हैं तो ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पर कैच का biryani masala यूज़ किया, आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो। और one by three cup add कर रही हूँ दही, खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं करना है। और आधा नींबू का रस ऐड कर रही हूँ। और साथ में ऐड कर रही हूँ दरदरा पिसा हुआ एक चम्मच अदरक लहसुन हरी मिर्च। तो मैंने फ्रेश पीस कर इस्तेमाल किया, आप भी ऐसा ही करना। और साथ में ऐड करिए फ्राई किया हुआ अनियन, जिसे कि बेरिस्ता बोला जाता है। और एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी अच्छे से क्रश करके ऐड करेंगे।
और ढेर सारा धनिया पत्ता ऐड करेंगे एंड उसके बाद ऐड करें वही अनियन वाला तेल, एक बड़ा चम्मच, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। और बस सभी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ से अच्छे से मिक्स होता है, चाहो तो स्पून का भी इस्तेमाल कर सकते हो। एंड जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो कम से कम ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लिए इसे हम रेस्ट पर छोड़ेंगे, मतलब मैरिनेशन पर, ताकि अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। ज़्यादा टाइम है तो थोड़ी देर आप और रख सकते हो। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पर चावल के लिए पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। इसमें ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक और थोड़े से खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पर लिया बड़े और छोटी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का, एक टुकड़ा जावित्री का और कुछ दाने मैंने यहाँ पर काली मिर्च के लिए हैं और साथ में ही लौंग। और साथ में ऐड करी हूँ एक छोटा चम्मच तेल और एक तेज़पत्ता ऐड कर रही हूँ और एक छोटा चम्मच नींबू का रस। तो नींबू के रस से बिल्कुल खिला खिला वाइट चावल तैयार होगा। तो बस इसे हम ढक देंगे एंड बॉयल आने का वेट करेंगे। तो जब इसमें बॉयल आ जाए तो जो हमने चावल को रखा था उसे ऐड कर देंगे एंड पकाएंगे। तो चलाते हुए आपको पकाना है। तो चावल को पकने में at least eight to ten minutes लग जाएंगे एंड आपने कौन सा चावल यूज़ किया उस पर डिपेंड करता है। तो चलिए जब तक यहाँ पर चावल बॉयल होता है, मैंने यहाँ पर लिया कढ़ाई। तो तेल को मैंने यहाँ पर कम कर दिया एंड इस तेल में ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा ज़ीरा, आधा छोटा चम्मच इतना। एंड जो सब्जियों को मैंने मैरिनेट किया था उसे ऐड कर दे रही हूँ एंड कम से कम इसे दस से बारह मिनट के लिए भूनेंगे, मतलब तेल रिलीज़ होने तक। तो सब्जियों को हम साइड साइड से भूनते रहेंगे, बिल्कुल अच्छे तरीके से भूनना है। एंड चाहो तो एक से दो मिनट के लिए इसे ढककर भी भून सकते हो ताकि जो आलू है अच्छे से पक जाए। एंड यहाँ पर हमारा चावल भी देख सकते हो अच्छे से बॉयल हो चुका है। एक मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ। तो चावल को यहाँ पर एटी परसेंट तक ही बॉयल करना है एंड उसके बाद अब मैं इसे स्टेन कर दूंगी। तो बस यहाँ पर सब्ज़ी भी काफ़ी अच्छे से भून चुका है। तो मैंने यहाँ पर सब्ज़ी को फैला दिया एंड उसके ऊपर एक लेयर हम स्प्रेड कर देंगे चावल का। देख सकते हो एकदम खिला खिला चावल हमारा तैयार हुआ है। एंड उसके बाद एक लेयर स्प्रेड करेंगे फ्राई अनियन का और साथ में एक हरी मिर्च मैं यहाँ पर रख रही हूँ और ढेर सारा मिंट लीफ और धनिया पत्ता। तो मैंने यहाँ पर एक लेयर ही लगाया, चाहो तो दो लेयर भी कर सकते हो। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर काश्मीरी केसर ऐड किया है। तो यहाँ पर मैंने एसेंस लिया, आप चाहो तो फ्रेश वाला भी इस्तेमाल कर सकते हो। और थोड़ा सा येलो फूड कलर एंड उसके बाद ढक देंगे एंड एंड पाँच से सात मिनट के लिए दम पर रखेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर। चाहो तो एक तवा भी नीचे रख सकते हो। एंड बस उसके बाद हमारा जो biryani है बिल्कुल तैयार है, एकदम खिला खिला। तो आपको एक बार ये वाला aalu dum biryani तो ज़रूर से ट्राई करना चाहिए, एकदम सिंपल तरीके से एंड परफेक्ट मैंने आपको बताया, तो आप इस तरीके से ही बनाना। एंड बस सिंपल सा सैलेड या फिर रायता के साथ इसे हम सर्व करेंगे। तो एक बार इस तरीके से ट्राई करो एंड उसके बाद कैसा बनता है मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर करना। एंड रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो like share and please subscribe कर लो। मिलते हो नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय।